भारत माला प्रिवोजना के तहत बिहार में कोसी नदी पर 1200 करोड की लागत से बनाय जा रहे पुल का सिगमेंट सूपोल में शुक्रवार की सुबा गिर गया इस घटना में 10 मजदूर जखमी हो गया जानकारी के अनुसार घटना के बाद नर्मान कमपनी के सभी अभियनता वो मजदूर भाग खड़े हुए लेकिन स्थानी लोगों ने मानवता का परिचे देते हुए सभी जखमी मजदूरों को बाई के सहरे अस्पताल पहुचाया बतले कि पुल के सिग्मेंट के गिरते ही धर्ती इतनी कापने लगी कि आसपास के लोगों को लगा कि भुकम पागया है लोग अपने अपने घरों से बाहर भागने लगे इसे बिच पुल नर्मान स्थल से मजदूरों की चीखने चलानी की आवास सुनाई दी लोग किसी अ आसपास के लाकों में आग की तरफ फैल गई भारी संख्या में लोग नर्मान स्थल पर पहुचने लगे अघटना घटित होने के बाद दर के मारे नर्मान में लगे कमपणी के सभी अभियनता साइडन चार्ज सहित बगल के टिंट में आराम कर रहे मजदूर मौकी से इस दरान बॉक्स सेग्मेंट को ट्रक से ट्रांसपोर्ट कर लाया गया था जिसे क्रेंट से खीचा जा रहा था इस दरान किसी एक कोने का क्लेप धीला पड़ गया जिस कारण सेग्मेंट बॉक्स ट्रक पर गिर गया ट्रक पहले से एक सेग्मेंट बॉक्स पर खड़ा था और इसी वज़ा से दूसरा सिग्मेंट बॉक्स भी गिर गया देखते देखते करीब 12 बॉक्स गिर गया और यह सिग्मेंट बॉक्स तो पिलर के बीश थे वही जानकार बताते हैं कि क्रेन का पिन तूट जाने के कारण बॉक्स सिग्मेंट गिर गया इसके बाद तूटे मलबे को हटाने के लिए क्रेन का इंतजार किया जाने लगा अब हारी भर कम क्रेन रहने के कारण काफी देड़ तक मौके पर नहीं पहुंच सकी लोग अंदेशा जदा रहे थे कि इस मलबे में और भी मजदूर फसे हो सकते हैं मालूम हो कि बक और की तरब से ट्रांसरेल लाइटिंग लिमिटेट कारी करवा रही है जबकि मधुबनी जिले के भीजा की और से गेमन इंजीनियर्स एंड कंस्ट्रक्शन प्राइवेट लिमिटेट पुल का निर्मान करा रहा है वही भारत माला प्रोजेट के तहत पांच पैकेजों में पुल बन रहा है इन ही में से एक पैकेज में इस पुल का निर्मान हो रहा है ये पुल सामरिक दिश्ट्रिकों से भी बहुत महत्पून है ये पुल नेपाल, बांगरादेश और भूटान के साथ उतरपूर के राजियों को जोड़ेगा